इतमिनान से कमाओ और इतमिनान से बचाओ और जैसे कमाओ वैसे खर्च कर लेना इतमिनान से कमाओ और इतमिनान से बचाओ और जैसे कमाओ वैसे खर्च कर लेना और मेरे सब्द अगर आज आपके जहन में होता रहें तो यूटूब पर लाश नेम बाबा सर्च कर लेना कि सरयाम महबत से बारदाते बढ़ गई है सरयाम महबत से बारदाते बढ़ गई है लगता है महबत अंदरूनी करनी होगी सरयाम महबत से बारदाते बढ़ गई है लगता है महबत अंदरूनी करनी होगी और बस तू मेरे साथ रहे मुझे जमाने की परवा नहीं कोई तीसरा अगर बीच में आया तो महबत खुनी करने होगी बेहद प्यार में हूँ बेचेनी मत बड़ा मेरा दर्द हदय पार किया तो सब खाक हो जाएगा बेहद प्यार में हूँ बेचेनी मत बड़ा मेरा दर्द हदय पार किया तो सब खाक हो जाएगा और उसकी हिफाजत और तेरी संतुष्टी के लिए खुद को मिटाने चला आया हूँ अब उससे नजरें हटा दे वरना तेरा काफिला राख हो जाएगा तो सुनिएगा कि अच्छे बेटे और भाई का किरदा नेवाना भी जरूरी है सपने बाद में हैं पहले गर की मजबूरी है अच्छे बेटे और भाई का किरदा नेवाना भी जरूरी है सपने बाद में हैं पहले गर की मजबूरी है और सब के हिस्से में आने के लिए खुद को कई हिस्सों में वांट लिया आसमान के सपने देखने वाले ने है अपने पंखों को काट लिया तो सुनिएगा कि उसके एक बार कहने से सांसें लोटा सकता हूँ वो अगर कहे तो खुद को मिटा सकता हूँ और तुम जो मेरी कहानी के विलिन हो तुमारा किरदार भी जरूरी है तुम जो मेरी कहानी के विलिन हो तुमारा किरदार भी जरूरी है पहले ये कहानी दास्ता बन जाए तुम्हें तुम्हें कभी भी रास्ते से अटा सकता हूँ मिठास में कोई तोड नहीं उसका पांच रुपे की चोकलेट नहीं सुद्द देशी सहद है मिठास में कोई तोड नहीं उसका पांच रुपे की चोकलेट नहीं सुद्द देशी सहद है और मेरी आँखों में देखके मेरा सच जान लेता है मेरी आँखों में देखके मेरा सच जान लेता है कोई आता जाता सक्स नहीं है मेरी रूमें कहद है तो कुछ लाइने लिखी हैं जड़ा सुनिएगा कि लिखना सुरू कर दी ये कहानी लिखना सुरू कर दी ये कहानी और मेरे हर किस्से की सुरूबाद तेरे जिक्र से हो रही है लिखना सुरू कर दी ये कहानी मेरे हर किस्से की शुरूबा तेरे जिक्र से हो रही है और अभी तो मेरे कदम चलना शुरू भी नहीं हुए सुना है उसे मेरी फिक्र सी हो रही है और जब रवाना कर ही दिया तुझे तो तेरे आने का इंतजार क्यों करूँ और जब रवाना कर ही दिया तुझे तु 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 अच्छी थी कहानी हमारी मगर अदूरी रहे गई महबत बेमतिहां करने के बाद भी दूरी रहे गई। और शुक्रिया शुक्रिया अब नजर नहीं आउंगा तुझको तुझे नजरों से दूर कर दिया अब नजर नहीं आउंगा तुझको तुझे नजरों से दूर कर दिया पूरी तरह बदलने पर तुने मुझे मजबूर करती अब कलम से कैसे लिखूं उदास दिल के अफसाने तेरे विना रहना नामम के नहें बाकि तेरी तो खुदा जाने अब कोई और तेरे माथे पर सिंदूर लगाएगा डर बस इस बात का है कि मुझसे मेरा अंत कैसे देखा जाएगा और सोचूं फिर लिख दूं और लिख कर मिटा दूं तेरी बेवफाई का किस्सा में सब को सुना दूं पर इस कहानी में महबत के राज तो मेरे भी हैं तो फिर कैसे चान्द पर उंगली करूं और दाग लगा दूं तो सुनिएगा कि क्या करूंगा इजहार करके क्या करूंगा इजहार करके महुबत है तो आँखों में दिखी जाएगी क्या करूंगा इजहार करके महुबत है तो आँखों में दिखी जाएगी कोई दो चार दिन की कहानी नहीं है एक दास्तान है इतियास में लिखी जाएगी सुनिएगा कि मेरी सच्चाई जानके मुझी पर वार कर दिया कर गए ना गलती मेरी सच्चाई जानके मुझी पर वार कर दिया कर गए ना गलती और मेरे दर्द का सरेयाम ब्यापार कर दिया कर गए ना गलती और अब तुमारा एक कदम तवाई की शुरुवात है जिन्दा छोड़के समझ रहे हो सिकार कर दिया कर गए ना गलते तो सुनियेगा कि आज तेरे सहर से जाने का समय आ गया है रू से रू को मिलाने का समय आ गया और न्यूज और वारदातों में तो कई बार आ लिये अब इस कहानी के इतिहास बनाने का समय आ गया सुनियेगा कि बातों की मिठास फिर से बढ़ गई बातों की मिठास फिर से बढ़ गई जब उसकी सरारत एक जिद पर अड़ गई और इतनी सरारती है सारी बातें मनवा लेती है लगता है कोई चुडेल गड़े पड़ गई बहुत जिद्धी है मगर पाकर छोड़ूँगा मेरी मंजिल को रास्तों से मिला कर छोड़ूँगा और जिनको लगता है नाकारा और बेकार हूँ मैं मेरे दोर में तुम सब का गुरूड जरूड तोड़ूँगा और ये अंतिम है अगर अच्छा लगे तो जरा बैया दीजेगा तो चला आज तेरे दर पे आते हैं सुना है काफी गमों के इलाज हो जाते हैं तो चला आज तेरे दर पे आते हैं सुना है काफी गमों के लाज हो जाते हैं जो हुआ एक जखम भी ठीक तो बतौरे फीस अपनी सांसे रख दूँगा जो हुआ एक जखम भी ठीक तो बतौरे फीस अपनी सांसे रख दूँगा मेरी चोटे लाए लाज हैं बड़े बड़े हकीम सर जो काते हैं